Welcome to Saifi's family. आज मैं आपके साथ आलू मटर की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही बेसिक से मसालों के साथ ये सब्ज़ी जो है वो बन जाती है, लेकिन टेस्ट जो है इसका बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो एक बार आप मेरे बनाए हुए तरीके से इस रेसि इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यकीन मानिए आपके घर में ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले। तो चलिए रेसिपी को करते हैं स्टार्ट। आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन आलू लिए हैं, जिसे मैंने इस तरह टुकड़ों में कट कर लिया है। 500 ग्राम के करीब मैंने यहाँ हरी मटर ली है, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। दो टमाटर लिए हैं जिसकी मैंने प्यूरी बना ली है। One tablespoon ginger garlic paste, एक चॉप्ड अनियन, तीन हरी मिर्च, half tablespoon salt, half tablespoon turmeric powder, one tablespoon मैंने यहाँ कोरिएंडर पाउडर लिया है, one tablespoon red chilli powder, half tablespoon garam masala powder. नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो चलिए सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में 100 ml के करीब ऑयल डाल दिया है और ऑयल को गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच के करीब ज़ीरा डाल दिया है और ज़ीरा अच्छे से तड़का लेंगे हम। तो ज़ीरा तड़क गया है। अब चुटकी भर यहाँ मैं हींग ऐड कर दूँगी। हींग से इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। और जो हरी मिर्च ली थी उसको मैंने बीच में से कट कर लिया है और उसको भी तेल में डाल देंगे और उसको अच्छे से फ्राई कर कर लेंगे। इस तरह हरी मिर्च डालने से क्या होता है, सब्जी का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अब साथ ही साथ जो प्याज हमने कट कर कर रखी थी वो भी यहाँ डाल दी है और एक से दो मिनट के लिए इसको सौते कर लेंगे। तो प्याज और हरी मिर्च को एक से दो मिनट हो गए हैं। अब जो टमाटर की प्यूरी बनाकर रखी थी वो ऐड कर दी है और इसको चला लेंगे। नमक और हल्दी पाउडर यहाँ ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर पहले ऐड कर दिया है मैंने, जिससे इसकी जो एक महक होती है वो चली जाती है। तो इसको अच्छे से चला लेंगे। अब जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे और उस मसालों को जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ अच्छे से हमें भून लेना है ताकि इसकी जो एक रॉ स्मेल होती है वो अच्छे से निकल जाए। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर भी ऐड कर देंगे। इसको भी हमें अच्छे से तब तक भूनना है जब तक कि मसाले जो हैं वो आपस में अच्छे से भुन ना जाए। वैसे तो आप इन सभी को एक साथ करके भी डाल सकते हैं, एक साथ पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन उससे जो है इसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। अब इस स्टेज पर जो आलू कट कर कर रखे थे, देखिए मैंने इस तरीके से आलू कट किए हैं, तो वो ऐड कर देंगे और मसाले के साथ आलू को अच्छे से हमें भून लेना है ताकि जो मसाले का मसाले का जो टेस्ट है वो आलू के अंदर अच्छे से आ जाए। एक से दो मिनट के लिए आलू को मसाले के साथ हमें अच्छे से भून लेना है।
तो आलू को मसाले के साथ भुनते हुए एक से दो मिनट हो गए हैं। अब जो मटर हमने ली थी वो यहाँ ऐड कर देंगे और मटर को अच्छे से इनके साथ मिला लेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में मिल जाएं। अब लो फ्लेम पर हमें इसको कवर करके पकाना है 10 मिनट के लिए ताकि आलू और मटर जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं, गल जाएं। तो देखिए 10 मिनट हो गए थे और आलू मटर जो है वो बहुत अच्छे से पक गए हैं। अब यहाँ मैं आधा कप के करीब पानी ऐड कर दूँगी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं क्योंकि ये जो सब्ज़ी है वो थोड़ी तीखी अच्छी लगती है, तो मैंने कम पानी ऐड किया है, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब जो गरम मसाला लिया था वो भी मैंने यहाँ ऐड कर दिया है और उसको अच्छे से सब्ज़ी के अंदर मिला लेंगे। अभी से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर कि खाने का मन कर रहा है। तो यकीन मानिए आप इस आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो हरा धनिया कट कर कर रखा था मैंने वो भी यहाँ ऐड कर दिया है और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। तो सब्ज़ी बिल्कुल बनकर हमारी तैयार है। आप इसको रोटी के साथ सर्व कीजिए, पराठे के साथ, पूरी के साथ। तो देखिए कितना अच्छी इसका जो टेक्सचर है वो कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ मैंने आलू मटर की सब्ज़ी को एक बॉल में निकाल लिया है और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है सब्ज़ी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.